हेलो एवरीवन, आज है 11 मार्च और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं TV18 Broadcast के बारे में। पचास रुपए का ये शेयर है और देखा जाए तो लगातार गिर रहा है। आज भी यहाँ पर चार साढ़े चार परसेंट का डिक्लाइन देखने को मिला और पिछले एक हफ्ते से यहाँ पर लगातार गिरावट है। पैंसठ रुपए से लगातार गिरा है, हालांकि पंद्रह दिन से कह सकते हैं कि गिरावट है। बीच में एक दिन इसने अटेम्प्ट करा था, कोशिश करी थी पिछले थर्सडे को तेज़ी दिखाने की, लेकिन वापस से आज गिरता हुआ ही ये नज़र आ रहा है। तो देखा जाए तो जब से भाई साहब अनाउंसमेंट हुई है, जो रिलायंस और डिज्नी की जो डील है, उसके बाद और बड़े डिक्लाइंस यहाँ पर देखने को मिले हैं, चाहे वो TV18 Broadcast हो या फिर चाहे वो नेटवर्क 18 हो। नेटवर्क 18 भी एक सौ अट्ठारह रुपये से गिरता हुआ नजर आ। देखो TV18 और नेटवर्क 18 दोनों का ही जो शेयर प्राइस है या फिर जो चार्ट पैटर्न कह लो, वो बिल्कुल एक दूसरे जैसा ही आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत जल्दी इनका मर्जर भी होने वाला है, तो बिल्कुल एक जैसा ही आपको देखने को मिलेगा। और बात करेंगे क्योंकि जो इतनी बड़ी गिरावट है, जो इतना बड़ा फॉल यहाँ पर देखने को मिल रहा है, तो सपोर्ट कहाँ पर है उसको लेकर इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखा जाए तो एक महीने में गिरावट ज़्यादा है, एक्चुअली पंद्रह दिनों में गिरावट बहुत ज़्यादा है। अगर आप पैंसठ रुपये से काउंट करेंगे तो यहाँ पर ऑलमोस्ट बीस परसेंट तो ये गिर चुका है पचास रुपये के लेवल पर अगर आप देखोगे तो। हालांकि एक साल में ग्रोथ है, पैंसठ परसेंट का ग्रोथ है, शानदार ग्रोथ है। और मुझे लगता है कि ये जो forty eight, sorry, forty five to fifty rupees का जो लेवल है, एक यहाँ पर एक सपोर्ट मिलना चाहिए, एक बेस यहाँ पर बनना चाहिए। जो इनिशियल सपोर्ट कह लो वो forty five to fifty rupees के बीच में है और एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो चालीस रुपये के आसपास नज़र आता है। देखो कंपनी मुझे ख़राब नहीं लगती है, लेकिन प्रॉब्लम वही हुई जो अभी हाल फिलहाल मुझे TV18 Broadcast नेटवर्क 18 के शेयर गिरते नजर आए जब से रिलायंस और डिज्नी की जो डील हुई। हालांकि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के शेयर में तेज़ी देखने को मिली, लेकिन TV18 नेटवर्क 18 में वो चीज़ देखने को नहीं मिली। यहाँ पर देखो वाईकॉम 18 और रिलायंस इंडस्ट्री की जो सब्सिडरी है एंड डिज्नी जो है और उनका जो स्टार इंडिया है, उन्होंने डील साइन करा है कि भैया अपने बिजनेस को मर्ज करने को लेकर और एक जॉइंट वेंचर बनाने को लेकर। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नेटवर्क 18 का शेयर भी गिरा है, उसके चलते TV18 का भी गिरा है, मार्केट कैप में बड़ी गिरावट देखने को मिली है। नेटवर्क 18 अगर आप देखोगे तो has interest in television, digital content, e commerce, film and entertainment, print and allied business है यहाँ पर। और TV18 अगर आप देखोगे तो वो नेटवर्क 18 का ही एक सब्सिडरी कंपनी है जो जनरली ऑपरेट करता है, जो रीजनल न्यूज़ हो गया, जनरल न्यूज़ हो गया, स्पोर्ट्स कैटेगरी हो गई, इसके अलावा जो बिजनेस न्यूज़ होते हैं C N B C, TV18 हो गया, न्यूज़ 18, सी एन एन, तो वो यहाँ पर है। और यहाँ पर वाईकॉम 18 ये अगर आप देखोगे तो ये TV18 की सब्सिडरी कंपनी है, मतलब Network18 की सब्सिडरी कंपनी TV18 है, TV18 की सब्सिडरी कंपनी है वाईकॉम 18, जो एंटरटेनमेंट में है, ठीक है। कई सारे जो आपने देखे होंगे इनके टीवी जो सीरियल्स हो गए या फिर कह सकते हैं कि जो मूवीज़ वगैरह हो गए, वेब सीरीज़ हो गए, उसको प्रोड्यूस करने का ये काम करते हैं ये। और यहाँ पर सत्तर हज़ार करोड़ रुपए की डील हुई है, ये उसकी वैल्यू है यहाँ पर, जो मर्जर को लेकर चर्चा हो रही है, जो, जो sorry joint venture, not merger, joint venture. यहाँ पर रिलायंस जो होगा इस जॉइंट वेंचर में 16.34% का स्टेक रिलायंस के पास होगा। वाईकॉम सबसे बड़ा हिस्सेदार है यहाँ पर 46.82%, और जो वॉल्ट डिज्नी होंगे वो 36.84% की शेयर होल्डिंग होगी। इनडायरेक्टली जो कंट्रोलिंग स्टेक कह लो तकरीबन पैंसठ परसेंट के आसपास का वो रिलायंस के पास ही है। यहाँ पर नीता अंबानी जो है वो यहाँ पर चेयरपर्सन है ये पूरी मर्ज एंटिटी के, और ये बड़ी बात है, ठीक है। हालांकि जब से खबर आई तब से भाई साहब Network18 और TV18 के शेयर लगातार गिरते हुए हमें नजर ही आए हैं। यहाँ पर वॉल्यूम अगर आप देखोगे TV18 के तो 33 लाख से भी ज़्यादा के शेयर्स यहाँ पर ट्रेड होते नजर आए। इतना ही नहीं, कंपनी का अगर आप मार्केट कैप देखोगे तो आठ हज़ार छः सौ पैंसठ, सॉरी, आठ हज़ार छः सौ करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। जो ऑल टाइम हाई था वो दो सौ बीस रुपये के आसपास का था, इसका जो लो था वो बारह रुपये के आसपास का था। और जहाँ तक बात करें इस कंपनी को लेकर, तो इस कंपनी में सबसे पहले मैं डिविडेंड के बारे में देखूँ तो जनरली वो नहीं पे है। और देखो यार, कंपनी उतना ह्यूज प्रॉफिट भी नहीं कर रही कि आपको एक बहुत बड़ा डिविडेंड पे आउट करे। हालांकि इनके बोनस की भी हिस्ट्री अवेलेबल नहीं। अगर आप इनके नंबर्स देखोगे तो पिछले दो फाइनेंशियल ईयर में थोड़ा सा ग्रोथ तो आया है। यहाँ पर क्वार्टरली नंबर्स अगर आप देखोगे इनके तो डेफिनेटली एक इंक्रीज था, बाद में डिक्रीज आया। जो जून में इतना बड़ा इंक्रीज आया था, कहीं ना कहीं जियो सिनेमा और जून में जाहिर सी बात है बहुत सारे इवेंट्स होते हैं जिसके चलते बहुत बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही थी इनके रेवेन्यू वाइज और प्रॉफिट वाइज अगर आप देखोगे तो तब प्रॉफिट था जून में, लेकिन पिछले सितंबर और दिसंबर में भारी भरकम नुकसान हो रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है कि आने वाले क्वार्टर में जो मीडिया कंपनीज है वो डेफिनेटली फोकस में रहने वाली है, खास करके ये जो TV18 Network18 है वो। रीज़न ये है कि देखो आईपीएल है, ठीक है, वर्ल्ड कप भी है, ठीक है, वर्ल्ड कप के राइट्स जो है वो जो डिज्नी प्लस हॉटस्टार है उसके प्ला उसके पास है, जो अब भैया रिलायंस में ही आने वाला है, ठीक है। और जो आईपीएल के है वो जियो सिनेमा के पास है, जो देखा जाए तो इसी का पार्ट माना जाता है, तो बेनिफिट है। इलेक्शंस में भी बहुत सारा पैसा बहता हुआ नजर आएगा मीडिया कंपनी के पास, तो फ़ायदा है इनका। जहाँ तक वैल्यूएशन के बारे में देखें तो जाहिर सी बात है महंगा है ये, 236 का पी है। रीज़न ये कि कंपनी प्रॉफिट नहीं कर रही है। अगर कंपनी एक दो क्वार्टर में अच्छा प्रॉफिट कर लेगी तो ये एडजस्ट भी हो जाएगा और बहुत सस्ता भी हो जाएगा, लेकिन कंपनी को प्रॉफिट करना पड़ेगा। अभी कंपनी बहुत बड़े एक्सपांशन के मोड में, आपको ये समझना होगा कि कंपनी बहुत बड़े एक्सपांशन के मोड में जा रही है और अभी शुरुआत है।
पहले TV18 और नेटवर्क 18 का मर्ज होने वाला है, ठीक है। मर्जर के बाद बहुत बड़ा एक्सपांशन आपको यहाँ पर ऑलरेडी शुरुआत तो हो ही चुकी है, आगे और देखने को मिलेगा। और देखो मीडिया में मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में बहुत बड़ा पोटेंशियल है। यहाँ पर अगर आप देखोगे इनके फिनेंशियल्स को अगर मतलब अगर हम देखें तो अच्छे नंबर नहीं है, ठीक है। लॉस है, पिछले कुछ दो क्वार्टर में लॉस है, उससे पहले प्रॉफिट्स भी थे और अच्छे प्रॉफिट्स थे, ऐसा नहीं कि ख़राब थे, अच्छे प्रॉफिट्स थे, लेकिन पिछले दो क्वार्टर में नुकसान हुआ। आने वाले क्वार्टर में उम्मीद करेंगे कि चीज़ें अच्छी हो इनके लिए। और देखो मैं मानता हूँ कि मार्च का जो क्वार्टर होगा वो शायद उतना अच्छा ना हो, लेकिन जून का क्वार्टर आईपीएल के चलते बहुत बेहतरीन होने के आसार ज़्यादा है। हालांकि मार्च में अगर आप देखोगे तो आईपीएल मार्च के मतलब 22 मार्च से स्टार्ट हो रहा है, तो थोड़ा बहुत फ़ायदा वो भी, भी मिल सकता है। तो शायद मार्च के नंबर एटलीस्ट दिसंबर से तो बेहतर होंगे और जून के तो और भी बेहतर एक्सपेक्टेड करे जा रहे हैं। शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम बात करें, जो प्रमोटर है उनके पास 60.40% का स्टेक है। प्रमोटर कौन है? नेट आ, मतलब नेटवर्क 18 है यहाँ पर। 4.10% म्यूचुअल फंड के पास है, डोमेस्टिक के पास 0.04% का स्टेक है। एफ आई यहाँ पर 7.46% का स्टेक लेकर बैठे हैं। रिटेल और अदर्स 28% पर है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 15.14% पर है, अदर पार्टीज 12.86% का स्टेक लेकर बैठे हुए हैं। देखिए ओवरऑल अगर बात करूं मैं TV18 की, तो कंपनी पहली चीज़ ख़राब नहीं है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स आए हैं यहाँ पर। इससे पहले भी एक बहुत बड़ी तेज़ी आई थी, लंबे समय तक कंसोलिडेट किया, बहुत बड़ी तेज़ी आई थी, फिर एक बहुत बड़े फॉल से गुजरा और अच्छी रफ्तार आई, अब वापस गिरावट चल रही है। मैं इतना ही कहूँगा कि देखो कंपनी ख़राब नहीं है यहाँ पर, लेकिन जो आपका जो अप्रोच है वो बाय ऑन डिप्स वाला अप्रोच होना चाहिए, ना कि किसी एक लेवल पर बहुत सारे शेयर्स खरीद कर बैठ जाओ। यहाँ पर मैं इतना ही कहूँगा आपसे कि अगर एक इनिशियल जो लेवल मुझे अच्छा लग रहा है वो 45 से 50 रुपये का है, वहाँ पर अगर आपको ख़रीदारी करनी है तो थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। बाकी की जो क्वांटिटी है वो अगर 40 से 45 के आसपास जाता है तो वहाँ पर आपको ऐड करने के मौके जो है वो ढूंढने चाहिए। ये मेरा मानना है। अगेन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बॉटम बन रहा है, जी नहीं, लेकिन यहाँ पर लॉन्ग टर्म का आउटलुक मुझे उतना ख़राब नहीं लगता है। आने वाले टाइम में जियो के बड़े प्लान्स हैं, ठीक है, जियो सिनेमा काफ़ी बड़े पैमाने पर डोमिनेट कर सकता है और इतना ही नहीं, अब डिजिटल में भी बहुत बड़े पैमाने पर कह सकते हैं कि डोमिनेशन इनका देखने को मिलने वाला है। तो नज़र रखिए आप इसके ऊपर। अगेन कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है ये। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और TV18 और नेटवर्क 18 के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइएगा। Thank you.